खुदा बाप बेटे रूह कुद्दिस के नाम में, आमीन, इंग्लिश का मजूब हो ही रहेगा, Forbidden Faith and Doctrine to Christians, उर्दु में मसिहत के लिए ममनुआ इमान और तालीम, मसिहत के लिए ममनुआ इमान और तालीम, ख्याद है के, बाइबल मुकद्दिस, उन पैरुकारों को जो जिस्व अलमसी पर इमान रखते हैं, और बाइबल की तालीम पर इमान रखते हैं, उनको बड़े सफाई के साथ ये मतला किया गया है, पताया गया है, सिखाया गया है, कि वो चांद एक ऐसे चीज़ों को बिल्कुल तोटली नजर अंदाज करें, इसके क्रीब भी ना पते हैं, जिसका मतलब ये निकला, कि कोई और तालीम, कोई और इमान, कोई और इसा, कोई और यिस्व, कोई और खुदा, जो कोई दूसरे मजभ सिखाने की कोशिश करता है, जो बाइबल बुकद्द्द के स्टेंडर्ड पर नहीं पूरा होता, उस से दूर रहो, बाकी मिज़भ के साथ साथ, जो कोई वो बिल अमूम है, और इसलाम बेल खसूस है, कलाम की रोशनी में, बाइबल मुकद्द्द की रोशनी में, सब कुछ मरा है, इंसानी तकाज़ अपने जगा पे हैं, इमानी हकाइक अपने जगा पे हैं, हम इमानी हकाइक को सामरे रखते हुए बात कर रहे हैं, इन्सानी तकाजे अपने जगह पे है वहाँ हाथ मलाया जा सकता है खाया पिया जा सकता है लेकर जहाँ इमानी फरेक है वहाँ पे दूसरे अपने जगह पे हम अपने जगह पे हमारे किसे के साथ कोई राब्ता नहीं है वहाँ पे कोई साथ ही नहीं कोई दोस्त नहीं इंसानी तकाजों में पासे बेटी से मुमकराद है पहली हकीकत चो हमें मुकद्श बाइबल में से दूसरा करंथियों उसका छड़ा बाब उसके चौद्वी और पंद्वी आयत में मिलती है क्या है दिहां से सुने काम आएंगी बे इमानों के साथ ना हमवार जुए में ना जुतो बे इमानों के साथ जो यस्व पे उसको खुदा का बेटा नहीं मानते हैं वो हमारे लिए बे इमान है और इसलाम उसमे सरे फरिष्ट है सारे इमाम उसमे सरे फरिष्ट है जाकर नाइक उसमें सरे फिरिस्ट है अंजिम चाओधर उसमें सरे फिरिस्ट है सारे बोलने वाले छोटे मोटे चुहे जो बेड़ंगा डांस करते रहते हैं शेरों के सामने वो सारे बे मतलब है उनका कोई हमारे निजिक मानी नहीं है उनके तालीम, उनका बोला हमारे लिए जीरो है उनका क्लाम, उनका कुरान, उनका मुहम्मद हमारे लिए जीरो है दूसरी हकिकत क्या है? क्योंकि रास्तबाजी और बेदीनी में क्या मेल क्याम मेल जोल जो यस्वाल मसी को खुदा का बेटा ही तसलीम करने के लिए तयार नहीं है वो हमारे लिए बेदी है उनके साथ हमारा कोई राप्ता नहीं राशनी और तारीकी में क्या शराकत यस्वाल नूर है रुह कुद्दिस नूर है बाप नूर है बेटा नूरे पाक रुह कुद्दिस नूर है जो उसके बाद है उससा अब तारीकी है रोशनी का और उसके मानने वालों का तारीकी के साथ कोई राप्ता नहीं है मसी को बली हाल के साथ क्या मौफिकत या इमानदा का बेईमान से क्या वास्ता बड़ी खरी-खरी बातें खरा-खरा सच सीधी-सीधी बातें सीधा-सादा सच अब इमानदार जो अपने आपको समझते हैं जो हमारे नजिक बेदीन है वो इन आयतों को पढ़ के सोचें वो कहां है कहां खजलोखार हो रहे हैं सोचें इसको दूसरे करंथियों ग्यारवाब बाप चौथी आयत क्योंकि जो आता है और अगर वो किसी दूसरे ये सुके मनादी करता है जिसके हमने मनादी नहीं की या कोई और रूप तुमको मिलती है जो ना मिली थी या दूसरे खुश्खबरी मिली जिसको तुमने कबूल ना किया था तुम्हारे बरदाश्ट का दाब जा है और येसू और खुश्खबरी और किताब अब ग्यत्यों के नाम ख़त परता हूं पहला बाप और उसकी आठवी नमी और दसमी आज़ आज़ार कि जू लिखा है लेकं अगर हम या आशमा का कोई फुरिष्टा भी उस खुश्खबरी के सिवा जो हमने तुमें सुनाई कोई और खुश्खबरी तुमें सुनाए तो मलाऊन हो मलाऊन हो मलाऊन हो हम मलाऊन नहीं होना चाहते हम यस्व के साथ लाना चाहते है मुहम्मद से क्या मिलेगा कुरान से क्या मिलेगा और जो अल्ला है बो तो अल्ला उसे क्या मिलेगा उनके पस है क्या उनके पस है क्या कुछ भी नहीं जीरो वो हमारे लिए जीरो है अल्ला मुहम्मद कुरान 0000 अब इसके बाद हम चलते हैं इस्तिस्रा की किताब और उसका ठारवा बाब और उसकी बीसमी आएद लेकर जो नबी गुस्ताख बन कर कोई ऐसी बात मेरे नाम से कहे जिसके कहना के मैंने इसको हुकम नहीं दिया या और माबूदों के नाम से कुछ कहे तो वो नबी कतल किया जाए वाव और अगर तो अपने दिल में कहे कि जो बात खुदामने नहीं कही है उसे हम क्यों कर पहचाने तो पहचान ये है पहचान ये है क्या कि जब वो नबी खुदावन के नाम से कुछ कहे और उसके कहने के मताबए कोई चुछ वाकिया या पूरा ना हो तो वो बात खुदावन की कही हुई नहीं बलकुछ नबी ने वो बात खुद गुस्ताख बांग कर कही है तो उससे खौफ ना कहना क्लियर फैसले क्लियर बाते सब कुछ खरा खरा सच खरी खरी बाते इसमें कोई जूट की गुझाइश नहीं है ये बाइबल मुकद्दस है कुरान नहीं ये बाइबल मुकद्दस है कुरान नहीं क्योंकि कुरान हमें कुछ और सिखाता है कुछ और तालीम देता है और जो तालीम बाइबल की मुनाफकत में कही जाए जो यस्व को अपने नजाद जिन्दा किबूल ना करे और उससे खुदा का बेटा तसलीम ना करे वो मुखालफ मसी है पहला युना, दूसरा बाब 22 मी आएद ऐसे लोगों के साथ डिबेट भी करनी चाहिए, मनाजरा भी नहीं करना चाहिए यह बहुत छोटे हैं, यह बहुत नीचे हैं, यासे आस्मान सबसे बलंद है, वैसे मसीहत सबसे बलंद है, यासे जमीन सबसे कम है, इसलाम सबसे कम है लातियों के नाम खाट चाथा बाब उसके तीसमी आते हाजरा और उसके बेटे को निकालो निकाल दो अगर इस्लाम अपने आपको हाजरा और इस्माईल के साथ मुनसलिक करता है तो हमें हुकम है कुछ निकाल दो ना उनके सुनो ना उनके से इमानी बात करो क्योंकि वो गुस्ताख हैं वो बेदीन हैं और गुस्ताख और बेदीन खुदावंद की जमात में शामल नहीं है खुदावंद की जमात में सिर्फ वो ही आएगा जो उसे दुआ करेगा तौबा करेगा पच्छताएगा और इसको अपने नजाद धिन्दा कबूल करेगा वही मसिहित की जमारत में शामल हो सकता है यह ऐसी आमसी बात नहीं है जो लोग लुगवी तेर पर बातें करतें मसिहित के बारे में और कभी चुड़ा कहा देते हैं और कभी कुछ कहते हैं और कभी कुछ कहते हैं गलाम की रौशने में देखो कि मसिहित का स्टेंडर्ड गया है वो मालक के साथ हैं वाबस्ता खालक के साथ वाबस्ता है खुडावंदों के खुडावंद के साथ वाबस्ता है मालकों के मालक के साथ वाबस्ता है जिसके पास आस्मान की बादशाई के पूँ और आस्मान और जमीन का कुल इक्तियार उसके साथ वाबस्ता है कमाशा नहीं मजाक नहीं यह हकाइक की बाते हैं अपने कुरान को छोड़ो अपने अल्ला को छोड़ो अपने मुहम्मद को छोड़ो, अपने حदिसों को छोड़ो और हकीकत के तरफ आओ, वो हकीकत यस्व में आके मिलती है किसी और में नहीं यस्व में आओ, आराम पाओ, इमान पाओ, खुशियां पाओ, चैन पाओ, आराम पाओ वहीं जिन्दगी की, जो हमेशा की जिन्दगी की शारा हैं, वहीं रास्ते खुलते हैं, और जाते हैं ख़दावन में आएं, बरकत पाएं, हमें इजाज़त नहीं, कि हम इसलाम के तरफ देखें हमें इजाज़त नहीं, हम इसलामी अल्ला के तरफ देखें हमें इजाजत नहीं, हम कुरान के तरफ देखें, हमें इजाजत नहीं, आपकी हदीसों को देखें अगर हम पढ़ते हैं, बताते हैं, तो सरफ आपके मुझ के उपर वो हवाले मारने के लिए हमें पढ़ना पढ़ता है ताकि तुमें बताएं कि तुम कहां स्टैंड करते हो तो सरे गंद को छोड़े येशु के पास आएं और हमेशा का अराम बरकत पाएं क्योंकि वो खुदावन आपका इंतजार कर रहा है और आपको बरकत देना चाहता है खुदावन आप सबको बार कर दे आमीन